आप कोई थेरेपी कर ही नहीं रहे, जिसे आप ऑल्टरनेट भी कहते हैं, that is not a therapy. Medicine is not a treatment. आप और जो कुछ करिए, आप बेसिकली जो मैं बता रहा हूं, रिदमिक लोड कैरिंग कैपेसिटी आपकी बॉडी की बढ़ानी है, वो आपने किया ही नहीं है, फिर भी आप उसको थेरेपी का नाम देते हैं। सो ये केवल एक आइडिया है। आइडिया पे काम करने से रिजल्ट नहीं मिलता, सच्चाई जो है उस पे काम करने से, सही डायरेक्शन में काम करने से रिजल्ट मिलता। आपको किसी ने कुछ भी बोल दिया, आपने वो कर लिया, पर आपने अपने, अपनी बुद्धिमानी पे उसको टेस्ट नहीं किया। तो सबसे पहली बात, एक बात आप गांठ बांध लीजिए, आपको कौन ठीक कर सकता है इस दुनिया में? Who can correct you? Your body. आपका शरीर ठीक कर सकता है और कोई चीज ठीक नहीं कर सकती। ये बात आपको आज नहीं तो कल समझना पड़ेगा। बहुत परेशानी में आने के बाद समझेंगे तो बहुत तकलीफ हो जाएगी रिवर्स करने में, ये भी बता दो। अच्छा, आपका शरीर किस बेसिस पे ठीक करता है आपको? सपोज कीजिए आपने एक लोड लिया और उसे एक हाथ में उठाया, केवल दूसरे हाथ में नहीं उठाया, तो आपका बॉडी इंबैलेंस हो जाना चाहिए, हो जाना चाहिए ना। लेकिन अगर आपके बॉडी में टॉलरेंस अच्छा है, स्ट्रेंथ फैक्टर्स अच्छे हैं, तो वो झेल जाएगा उसको, इंबैलेंस नहीं करेगा। लेकिन अगर आप बहुत वीक हैं तो फट से इंबैलेंस हो जाएगा आपके बॉडी। तो किसने बचाया आपको? अगर बचाया तो आपके शरीर ने बचाया। तो अगर इंबैलेंसेस आपके अंदर हैं तो कौन ठीक करेगा? अगर आपके शरीर के स्ट्रेंथ फैक्टर्स ठीक हैं तो ठीक करेगा। आप इस जाल में फंस गए कि कोई दवाई मुझे ठीक करेगी, इस जाल में फंसे हुए हैं। सौ साल में कोई प्रूफ नहीं है कि दवाई ने किसी एक बंदे को भी ठीक किया। डायबिटीज किसी की ठीक हुई है सौ साल के अंदर? एक प्रूफ दे दो। ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज ठीक हुआ है किसी का सौ साल में? बढ़ रहा है, कम हो रहा है? Number one cause of death है। डायबिटीज बढ़ रही है, कम हो रही है? ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज बढ़ रहा है, कम हो रहा है? थायराइड बढ़ रहा है, कम हो रहा है? ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बढ़ रहा है, कम हो रहा है? कैंसर बढ़ रहा है, कम हो रहा है? रूमेटाइड बढ़ रहा है, कम हो रहा है?
आप आँखें बंद करके कुछ भी कर रहे हैं। आप भारतीय हैं, आप लोग समझदार लोग हैं, मगर आपने कुछ और ऊट पटांग चीजें पढ़ ली है। आप प्रूफ क्यों नहीं देख रहे? दवाई से अभी तक कोई ठीक नहीं हुआ है, केवल एंटीबायोटिक और पेन किलर, ये दो चीजें हैं जिसका प्रूफ आप देखते हैं, है ना। पेन किलर की वजह से आप थायराइड में आए हैं, मालूम है आपको? जो बचपन से फीवर की दवाई और पेन किलर खाया है तो अभी तो बहुत प्रॉब्लम लाइफ में आएँगी। आपने शरीर के किसी ना किसी प्रोसेस को काटा, रोका, तेज किया, ये काम टॉर्चर कहलाता है, ट्रीटमेंट नहीं कहलाता। So what you are calling as therapy is not therapy at all. शरीर के साथ में उसके कामकाज में दखलंदाजी करने को हम ट्रीटमेंट नहीं कह सकते। एवरी केमिकल इज एगनिस्ट और एंटेगनिस्ट। आपके शरीर के साथ कुछ जबरदस्ती छेड़छाड़ कर रहा है, इसको टॉर्चर कहते हैं, इसको ट्रीटमेंट नहीं कहते हैं। सारी बीमारियाँ बढ़ रही है फिर भी आँखें नहीं खुल रही हैं। आप लोग समझदार लोग हैं, आँखें खोलिए, प्रूफ देखिए, नंबर झूठ नहीं बोलते। धोखा देना बंद कीजिए अपने आप को। तो आपको अपने शरीर के स्ट्रेंथ फैक्टर्स को बढ़ाना ही होगा, ऑप्शन ही नहीं है। अच्छा, मेडिसिन क्या छोड़ दें? देखिए वो आप ड्रग एडिक्ट हैं, एकदम से तो नहीं छोड़ना। ड्रग एडिक्ट को अगर शरीर को कोई किसी चीज की आदत दिला दी जाए गलत चीज की, तो एकदम से छोड़ने पे नुकसान भी होता है। इसलिए हम कहते हैं अपने स्ट्रेंथ फैक्टर बढ़ाओ, आपके सिम्टम खत्म हो जाएँगे, उसके बाद आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ज्यादातर लोग फालतू की दवाई खा रहे हैं क्योंकि डर लग रहा है, किसी ने डरा दिया कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। आप अपने शरीर पे ध्यान नहीं दे रहे, वो क्या इंडिकेशन दे रहा है आपको। इनफैक्ट उसको नंब कर देते हैं। कोई इंडिकेशन खा होता है तो उसको नंब कर देते हो। दर्द के को काटना ही तो आपकी दर्द की दवाई कर रही है। तो ग्रोथ फैक्टर, दर्द बेसिकली आपके शरीर का ग्रोथ इंडिकेटर है, आप उसी को काट रहे हो तो ग्रोथ कैसे होगी आपकी बॉडी में सही चीजों की। तो आपने जो थेरेपी बोला वो बेसिकली अपने शरीर के स्ट्रेंथ फैक्टर्स को बढ़ाने को कहते हैं, वो जो आपने नहीं किया। लेकिन ये कहना कि मैंने तो बहुत थेरेपी किया मेरा नुकसान होगा, तो ये एक सेंटेंस ही गलत है। आपने थेरेपी पहली बात किया ही नहीं। हाँ, आपका नुकसान हुआ क्योंकि आपने शरीर के साथ में अलग-अलग तरीके से छेड़खानी की है।
आपने अलग अलग तरीके से अपने शरीर के साथ में छेड़खानी की है और खराब ही होंगे, अच्छे तो नहीं होने वाले। दवाई खा के कौन सा इंसान ठीक हो गया, हेल्दी हो गया? एक दवाई के बाद कितनी दवाई आ जाती है लाइफ में? दो चार साल, पांच साल, दस साल, देखो एक गोली से शुरुआत हुई, कितनी गोलियां आ गई। आपने थेरेपी किया ही नहीं, आपने ठीक किया ही नहीं अपने आप को, क्योंकि आपका शरीर ठीक करता है आपको, उसको सपोर्ट करना चाहिए। आपका मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करना चाहिए, इम्यूनिटी फैक्टर ठीक करना चाहिए, टॉलरेंस बढ़ाना चाहिए, आपके बॉडी के रिस्पॉन्सेस, हार्मोनल रिस्पॉन्सेस अच्छे करने चाहिए, एंजाइम्स आपके शरीर में उसका रिलीज अच्छा करना चाहिए, पिट्यूटरी का रिस्पॉन्स आपको अच्छा करना चाहिए। ऐसे मैं बोलता रहूं तो मैं बहुत सारी चीजें बोल सकता हूं, मगर ये काम आपने नहीं किया है। आपने छेड़खानी की शरीर के साथ में, और दुनिया बर्बाद हो रही है इस चक्कर में, क्योंकि आप लाइफ के साथ बहुत छेड़खानी कर रहे हो। तो कम से कम छेड़खानी करनी भी है तो उसको झेलने लायक बना लीजिए, ठीक है। जब आपके शरीर में स्ट्रेंथ फैक्टर्स होंगे तो आप झेल जाएंगे, गारंटी। प्रूफ देखो आसपास में, प्रूफ देखो आसपास में। जो लोग, जो लोगों की झेलने की क्षमता होती है वो जल्दी बीमार नहीं होते। आपको रेड लाइट पे छोटे बच्चे भीख मांगते हुए मिले? वो धूप में भी होते हैं, वहीं बारिश में भी होते हैं, ठंड में भी होते हैं, उनका टॉलरेंस बहुत अच्छा होता है और वो जल्दी बीमार नहीं पड़ते क्योंकि टॉलरेंस अच्छा होता है उनका। तो हमने अपनी लाइफस्टाइल बदली, उसमें टॉलरेंस कम कर दिया। अब आप मजदूरी तो कर नहीं सकते, हैवी एक्सरसाइज करोगे तो हार्ट अटैक आ जाएगा, शरीर वैसे ही कमजोर हो गया है, तो क्या करना पड़ेगा? बैठ के कुंभक कर लो, शरीर को के ऑर्गन्स को मजबूत कर लो, उसके बाद आप कुछ भी करेंगे तो नुकसान नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये काम कर।